तो ये हिंदूों का जो हुआ है वो हिंदू हमारे हैं भाइजान आपको भी केस का टोटल नहीं ना पता डिटेल में नहीं पता ऐसे आडियंस को भी उसरी केसे नहीं पता जो नेक्स वीडियो आगी उसमें पता चले काफी देर से लेकिन शुएब भाई वो मेरी बात माननी करें लेकिन मर्द का बच्चा बने समने आके करें पीट से वारना करें अब किसी हिंदू से उधर बात कर रहे थे तो वह अपनी लेंग्विश में कहता है माशाला असलाम अलेकुम मतब मुसल्मानों की वर्डिंग यूज़ करता है अब इस चीज़ से आप अंदाजा कीज है कि उन लोगों को ये चीज़ें करनी पड़ती हैं उनके लिए मजबूरी है अगर वो बाहर निकल के असलाम अलेकुम नहीं करेंगे तो लोग उनसे नफरत करेंगे आप इस चीज़ को देखिए ना कि वो कितने मजलूम और कितने बिचारे हो चुके हैं पाकिस्तान के ब कितने पैसे लगे हैं दे देंगे आप अजादी से सारे सिलसले करेंगे जब आप अजादी नहीं हुए जब आप अपने अबादात खुलके करी नहीं सकते हो तो फिर क्या फाइदा हुआ हमें चीज़ों को लेके और पाकिस्तान इस टाइम जिस लेवल पे हमें ले आए आप यकीन कीजिए कि इस किसम का इवार्ड मिलता आपको पुछें क्यूं क्यूंकि आपकी वाद सिंध पार्लिमेंट में भी चलेगी सिंध असंबली तक आपकी बात गई है बड़े बड़े जो मिनिस्टर से वो हीलें आपकी बात से अब मुझे ये बताईए कि उस मिनिय नहीं चाह रहे थे उन लोहों तक वो बात गई इधर मैं एक चीज़ ये कलियर करना चाता हूं मैं जिससे भी आप मिल रहा हूं बहुत लोग एप्रिशेट कर रहे हैं कि सुहेप चोधरी ने अकेले ने ये कर दिया या कोशिश कर दी मिनौरिटीज के साथ खड़ा हो गया और भाई देखें ये क्रेडिट सारा मैं अपने उपर नहीं लेना चाता है सबसे पहले तो मेरी टीम है ये लोग है एडिटर है या जो भी प्रापर टीम है उनका भी बहुत बड़ा रोल है मेरे साथ खड़े हुए और उससे बड़ा रोल सर आडियंस का रोल है मैं ये दूसरी से तीसरी वीडियो ना बना पाता तीसरी से चोथी वीडियो ना बना पाता ये कैमरा और ये माईक आपकी पावर है पूरी दुनिया इस बात को सुनती है ये आपको समझ आई बात अगर आप उदर जाके आठ दिन अपने घरवालों से दूर ना होते दस दिन उद सर इस तरह के कई वाकियत हो चुके हैं जो ऐसे खुले और ऐसे ही दफन होगे जिनका किसी को पता ही नहीं चला तो मैं क्यों ना एपिशेट करूँ इस बात के ओपर कि यार यह बात कहां कहां तक नहीं उठी कौन कौन सी जगां पर नहीं उठी आप यह देखिए ना कि मेंस् कि जागे मुझे बताएं जिने हम मिनौरेटी मिनौरेटी हिंदू हिंदू कहते हैं यह पाकिस्टानी है हिंदू-बाद में पाकिस्तानी हम्ता कर त wizber आप यह बात Im Re करके आए हम लोग तो पैदल चले के आए हम लोग तो बसों में आए इंडिया था हमारे पास तब या कुछ नहीं था वो लोग तो आ रड़ी यहां पर अच्छा बात और मुझे जो बात मेरी ना जो आपने काम इतना अच्छा गी है मेरे गिले शिक मेरा घुसा सारा ठंडा ह शुकर है हो गया नहीं तो आपको गुसा अक्सर ही रहता है अज इस बात को लेकर ओडियंस के सामने करना चाता हूं कि आपके बारे में पता चल जाए एक बात ऐसी थी जो शुएब भाई के साथ ना मेरे एक तलाफाद चल रहे थे पिछले काफी देर से लेकिन शुएब अगर उat तो आप मेरे हो सकता है आपका मेरा इंटर्वी लास्ट हो अचा यह वारनिंक दी जा रही है मुझे अलबावाबिद बाहिजे देखें हारे का अपना 마음 स further होके बात करूंगा और जिस बात की आप बात कर रहे हैं, मतलब जिस टॉपिक की तरफ या जिस चीज का आप हवाला दे रहे हैं, बलीव मी, हार एक अपना कंसेप्ट है, कि मैं नहीं चाहता कि किसी का भी नुकसान हो मेरी वज़ा से, किसी जो लोग किसी पर यकीन करते हैं, या ये चीज़ें कि इस बात पर मैं आपके साथ कंप्रोमाइज नहीं करूंगा, ठीक है, मुझे जो करना है वो फिर मैं इन्शाला करूंगा, आपको करके दिखाऊंगा, देखिए, कोई बान नो प्राब्लम, देखिए हमेशा आप मेरे श्वेब भाई का जो है ना, वो प्लैन ये होता है, हम हमेशा सच के साथ घड़े होना, अगर आप इस जगहां पर मेरे साथ खड़े नहीं ना होंगे शुए बाई, तो मुझे हमेशा आपके साथ गिलाश इक हुआ रहेगा, चीज़ को लेके, तकलीफ रहेगा, आबिद भाई, मैं ये कह रहा हूं कि खुशी का मौक है, इसके और ये ही खुशी के बारे में, आब मेरे से ये पूछें वहां पर कैसा मेरे एक्स्पिरियंस रहा, ये जो चीज़ें हैं, ये नेगिटिव चीज़ें हैं, मैं नहीं चाहता, और इवन मैंने ये दो तीन दिन पहले जब मैं सिंद में था, एक वीडियो मैंने रिकार्ड की थोड़ा गुसे में था, उसके लिए भी मैं सबसे सोरी करता हूँ, हर एक से सोरी करता हूँ, हनाके वो किसी एक के लिए वीडियो नहीं थी, वो तमाम यूटिवर्स के लिये थी, और किसी एक को Onsubscribe करने का नहीं नहीं बोला, बहुत से लोगों ने उसके और रेकशन लिय तो मुझे अंसब्सक्राइब करें मैंने तो ये पूरी बात ये थी लेकिन हैर जिसने जो चलाया जो होता है ना वह हमेशा ठंडे रहने वाला पीस पे रहने वाला मिजोर्टी को लेकर चलना होता है लेकिन श्वेबाई किसी जगहां पर बात करनी भी होती है और जो आपको लाइक कर रही है जो आपको पसंद कर रही है अगर यकीन और भरोसा करती है जो आपके उपर अगर हम उन लोगों कोई सच ना बता सके तो फिर हमारा ही टीवी पे आना मीडिया पे आना यूट्यूब पे आने का फाइदा कोई नहीं है अच्छा एक और चीज मैंने साची इससे नफरतें बढ़ें मैं समझता हूं साच को उसको करेंगे आपको दिखाएंगे करेंगे आपकी मर्दी आपका दिल की आप अपना यूट्यूब चैनल बनाएं हम तो यही रिक्वेस्ट करेंगे मुझे को रोग नहीं सकता मैं अभी जागे किसी और को इंटर्वी कर टिम को चाम कर के आयो आपने मुसलमानों का नाम रोशन किया इनसानियत का नाम रोशन की आपने पुरी दुनिया में बताया कि इनसानित की सपीत अधार देंगे रेज्ड़ फिश्ले दिनो तड़प रहे थैंइंगे मेश्तOSH रस्तिव पहरे घृदुतिशीन दिन रा आल्टो वह आपको भी पता है इंडिया में गाड़ी है आल्टो साड़े तीन लाख रुपे की लेटस्ट मैंने यूज में बाइस लाख रुपे की आटो जो है वो खरीदी है इस चीज पे बड़ी तकलीफ हो रही थी कि यार देखिए कि इंडिया कितनी तरकी कर रहा है और ह हमारी ये पॉलीसी है आपकी यहां कोगे किसी को दिखाने के लिए नहीं है यह दिल से वाकिया आपने काम बहुत बढ़ा किया आपकी टीम दस दिन उदर बैटी रही है अपने घर से दूर मैं चीज को समझता हूँ क्योंकि मैंने कभी लहोर से बाइर जानना होता है आट- अच्छा एक और चीज़ मैं यहां पे कलियर करता चलूँ और आडियंस को बताता चलूँ कि कुछ लोगों गाबिद भाई ये भी कहना था ओभाई उदर जा के प्रोटेस्ट करके वहां पे जाके जोंसा वो नारे लगा के वहां पे जाके लोगों का इंटर्विव करके जो महाराज हैं उनके साथ जो मेरी वीडियो आने वाली है जिसके अंदर हम ये नारे जिसके अंदर ये परोटेस्ट से हटके जो चीज़े हमने की वो वीडियो है मैं यह समय तो जितनी भी वीडियो हमने उस मिशन को लेके बनाई उन सबसे इंपोर्टेंट वीडियो वो है जो कि आज शाम को या फिर कल अपलोड होगी आप जरूर देखिएगा ज्यादा से ज्यादा उसे जरूर देखिएगा ताकि आपको क्लियर हो सकते हैं पहले तो मु वो टिकट ली आप मैं सर आपको उस चीज़ का ड्वांटिज दूँगा उस चीज़ पर मैं आपको एपिशेट बार बार करूंगा जितनी बार किसी को आग लगती है लगती रहे मैं आपको आपिशेट करूंगा आपिद भाई याप मेरी जो आडियंस है बलीव मी कसम वो जाना चाहिए और刃 पर जागे अगर मेरा क्या नुक्सान हुए मेरा फाइडा हुए मैं ओपर न्हीं कहता हूं पहले में आपसे करता था इतना प्यारी एक्जेपल दे रहा हूँ आप बिलीव कीजिए जो आपने काम किया ना इतना प्यारा आपसे करने लगे हूँ और मेरा दिल कर रहा है कि मैं आपसे दिल से एक जपी डालू प्लीज में से जपी डालू आपने इंसानियत का नाम रोशन कर दिया है आपने बताया कि इंसानियत होती क्या है देखिए मैं चीज़ को नहीं कहरा कि वो हिंदू के म्यट्टी थी, उधर मुसलमान पे होते तो आप जब भी यही काम करतें उधरॉड क्रिस्टनस होते आप जब भी यही काम करतें लेकिन आप अपने किया है कै पाकिस्तान का नाम रोशन और पाकिस्तान की उन जगहंगों में आवाज है कि जहां पर हिस्ट्री में कोई नहीं पहुँचा सका इतने बड़ी बात करह美味िast को समझे को मैं अपनी आ रही थी आपका मेरा राप्ता हुआ अगए लोजी वापस आ गए हुगे तो देख लेंगे लो जी वापस आ गए हूं जिसने जो करना है करे ओपन ली लेकिन मर्द का बच्चा बने सामने आके करे पीट से वारना करे तो फिर हमसे भी जो हो सका लीगल वे में या जैसे भी हम भी जरूर करेंगे डंकी से डरते नहीं है क्योंकि मैं जानता हूं मैंने पाकिस्तान के लिए काम किया है मैं जानता हूं मैंने पाकिस्तान के इमेज के लिए काम किया है अगर किसी को आग लगती है बुरा लगता है मैं सोरी करता हूं लेकिन अपने स्टांस पे खड़ा हो के मतलब आपको बुरा लगा उसके लिए सोरी आप एक अच्छा काम कर रहे हैं आप एक नेक काम कर रहे हैं किसी की अबादतगा को आप बचा रहे हैं उदर जाके रेखा जैसी एक उरत को आप सरयाम सब के सामने लेके आ रहे हैं कि यह क्या हो रहा है उसकी मजभव इसलाम के साथ शादी भी हुए मुसल्मान के साथ वह अकीका भी कर रही है बच्चा भी है और वह हिंदू बनके दो नंबरी कर रही है उस मंदर को गिराना चाहा रही है देखी इस जगहां पर मज़ित होती तो जब भी हम लोगों ने ऐसे खड़े हो जाना था तो यह हिंदूओं का जो हुआ है वो हिंदू हमारे हैं भाइजान आपको भी केस का टोटल नहीं ना पता डिटेल में नहीं पत हैं इवन पॉलिटीशन वहां पर इन्वाल्व हैं जो हमें पता चला है वहां के महराज ने बोला मदरासी कम्यूनिटी ने यह बोला हम हिरान रहे हैं हमने जब जब इसके पर सर्च की यह ऐसा नहीं है कि एक रेखा खड़ी और बासी ऐसे बहुत सी चीज़े रेखा तो प बिल्कुल ऐसे है तो हमें चाहिए देखिए भई हमें चाहिए कि हम किसी के मख्ग को तकलीफाना दें किभी आपने यह सुना है कि हिंदू ने पाकिस्तान में हमें यह तकलीफ में यह दोने हैं यह थिखा कर ते हैं हिंदू हो, मुस्लिम हो, सिक्ष हो, सब इकोल है, तो फिर अगर जियात्ती होती है, कोई ऐसा वाक्या होता है, तो मिनौरिटीज के साथ ही क्यों होता है, क्या इस वज़ा से होता है, कि वो कम है, या इस वज़ा से होता है, कि पाकिस्तान में लाइन आर्डर नहीं है, अब इ चीव मी मैं जहां पर गया हूं इंटिरियर सिंद्ध गया हूं या फिर यहां पर क्राची में जब गया हूं जहां पर उन्हों ने बोला कि बाई अगर हमने छोड़ के जाना उता तो आज भी हमारे पास अप्शन मुझूद है और नाइटिन फॉर्टी सैवन में भी अप्श सब्सक्राइब कि पाकिस्तान का नक्षा बने से पहले पाकिस्तान का नाम सोचने से पहले भी वह मंदिर था उ露ेशन की निए और यकीन कीजिए पूरी दुझा में हमारा image अच्छा होगा पूरी दुनिया में भोगो देखे ना इसलम को लोग जैसे बदनाम करते हैं मुसल्मानों को जलील करते हैं शौर्टोंच वोजिखी ज comic मुसल्मानों की घदारियों की वज़ा से इनकी दो नमबरियों की वज़ा से इनके जूड़ की वज़ा से इनने जो है ये बनाया जा रहा है पूरी दुनिया के बीच में बताया जा रहा है लेकिन अच्छे लोग हर जगा पे आबिद भाई अच्छे लोग भी आपने किया है इस काम से मुसल्मानों के इज़त भी हूँ और शुएबर जिस जगहां पर भाई की जूर तो पड़े आपने सिर्फ एक आदी कॉल करनी है भाई पोचे इस तलाफात हमारे अपनी जगहां पे हैं लेकि इन जगहों पर मैं इन्शालला आपके साथ रहूंगा और हमेशा आपके साथ रहूंगा ऐसे ही हैं ले ख अप्रिशेट किया यहां से बहुत से लोगों ने मुझे लहोर से मुसल्मानों ने बहुत नहीं अप्रिशेट किया हमारा मेंस्ट्रीम मीडिया क्यों नहीं जाता हमारे जो दूसरे मतलब जो लोग हैं जो काम कर सकते हैं वो क्यों नहीं करते क्या वज़ा है आपको नहीं देखिए इस बात का मैं बड़े सिंपल लफजों में जवाब देता हूँ कि आप किसी हिंदू से उधर बात कर रहे थे तो वो अपनी लेंगविश में कहता है माशाला असलाम अलेकुम मतलब मुसल्मानों की वर्डिंग यूज़ करता है अब इस चीज़ से आप अंधाजा कीजिए कि उन लोगों को ये चीज़ें करनी पड़ती हैं उनके लिए मजबूरी है अगर वो बाइर निकल के असलाम अलेकुम नहीं करेंगे तो लोग उनसे नफरत करेंगे आप इस चीज़ को देखिएं कि वो कितने मजलूम और कितने बिचारे हो चुके हैं पाकिस्तान के बीच में कि लोग उनके बड़तनों में पानी पीना पसंद नहीं करतें आपने देखा नहीं कि लोग अपने बरतान अलग रखे हुए हैं हिंदों के अलग रखे हुए हैं कही कुछ अलाकों में ऐसा है कुछ अलाकों में मैंने तो अगर मैं अपनी बात करता हूँ मैंने तो खाना खाया बैठके आप से पूछूँ आप से पूछूँ क्या आपनी खाना खाये पढ़े लोग भी थोड़ा सा इस बास से पीछे अड़े और आप चले जी दूसरे शहरों में जहां पर पड़े लिखे लोग कम है आप देखिए एक वो गन्ये का रोता है उसकी रेड़ी के उपर जो है ना वो एक हिंदू आ गया एक हिंदू आ गया और उसने बताया का नहीं के मैं हिंदू हुँ वो शीशे के गلاस में पी लिया जब वो उन्हों ने आपस में बाते हैं लोगं पता चला कि यार इनकी नाम खुदा का चेंज कर दीया हिंदू हो ने मुस्लिम ने क्रिशिन ने इस सब ने खुदा का नाम बन दे तो उसी खुदा आगे न सबीए आप इस भाई मैं चीज नोट की मतलब मेरा चैनल आप पाकिस्तान में हास और पे कराची में क्योंके वहाँ बहुँ आप बड़ी कम्यूनिटी की वाद उठा रहे हो मिनारटी इस की वाद उठा रहे हो आपको पता है और आप बड़ करते हो मुस्लिम से बात करते हूं वो तो कहते हैं हम आलहमदुलिल्ला बहुत फिट फार्ट हैं लेकिन लेट्स पोज मान भी ले या मान एक सेकंड के लिए लेट्स पोज वहां पे कुछ हो भी रहा है तो भाई इसका क्या मतलब है कि हम यहां पर करेंगे एक बात है यह हम पाकिस्तानी हैं हमने पाकिस्तान को देखना है पाकिस्तान में क्या हो रहा है इंडिया में क्या हो रहा है भाई चले जो देख लो जाके इंडिया में क्या हो रहा है तो आप यह फजूल की बातें जो है जीबो गरीब आप करते हो पहले पाकिस्तान को देखो पहले पाक लग मेरे के वो जादी से नहीं मना सकते हैं हम लोग इंडिया की बाते हैं भी खबर से यादा है जिस कश्मीर की हम बात करते हैं मुसल्मानों को जादी नहीं यह चीज़ है वहाँ पे अभी जौन साथ बकाइदा तो पर आड़ महरम को लेकर बहुत बड़ा जलूस निकला है तो कश्मीर से ज्यादा कश्मीर में पाकिस्तान से ज्यादा जादे फिर कश्मीर में है ना इधर तो फोज भी है इधर पुलिस भी है इधर पूरे रौड बलॉक किये हुए है इधर पता नहीं क्या होजेगा क्या होजेगा है लेकि थोड़ा बहुत हमने इन चीज़ों के अगर पाकिस्तान बना के भी आपको सिक्योरिटी की फोज की और पुलिस की जरूरत है ना तो फिर क्या किया अपने पाकिस्तान बना के आप समझेए ना पाकिस्तान इसलिए बनाया था कि हम उदर अपनी अबादात जो है ना करेंगे अजादी से सारे सिलसले करेंगे जब आप अजादी नहीं हुए जब आप अपने अबादात खुलके करी नहीं सकते हो तो फिर क्या फाइदा हुआ हमें चीजों को लेके और पाकिस्तान इस टाइम जिस लेवल पे हमें ले आए हुए है ना जिस लेवल पर हमें कर दिया गया हुआ है ये सर चंद महीने गुजर लेने दे सांस लेनी मुश्कल होजेगी आम आदमी के लिए लेकिन अल्ला ताला खैर करे हमारी ये कोशिश है दौा है हम ये दौा करते हैं कि पाकिस्तान कल ही बेहतरी की तरफ चला जाए लेकिन वो जाएगा डैफिनेटली सिर्फ दौा से लिए प्रैक्रीकली कुछ करेंगे बेहतरी जब होगी कि जब उसके लिए कोई करने वाला नजर आ रहा हो जो मुबे बतन नजर आ रहा हो कि यहां हो मैं चोट डाकू आप नहीं संही हो इक पैखर तरह नियुक्तीज के साथ इंटराक्शन कर रहे हैं तो मुझे एक चीज़ काpa किसी के साथ नाइनसाफी हो रही है या अगर पाकिस्तान की ये सिच्वेशन है तो शायद उसमें पाकिस्तान के लोगों की पाकिस्तान के पबली का बड़ा हाथ है देखें नाइनसाफी हो रही है हम बोलते जाएंगे कुछ करेंगे नहीं मैं सिंद गया मैं लहोर में होता हूं गुजरावाला में होता हूं गुजरात में होता हूं जहां जहां भे भी रिकार्डिंग करता हूं यही चीज महसूस करता हूं कि अगर गल्त होता देख रहे हैं तो हम साथ नहीं खड़े होते तब ही हमें चीखें निकलती हैं तब ही हम पने हुकमरानों को अच्छा करना चाहिए सर आप बात को समझिए हमें वोर्ड बड़ा सोच समझ के देना चाहिए और अल्ला से ये दुआ करनी चाहिए आज आ नौमी महरम है कि हमें मुदी जैसी पॉल्सिस वाला कोई शक्स मिल जाए मुदी साब आई गया हर इस वीडियो में भी मुदी साब आई गया है सर जो सच है वो बताऊंगा ना कि मुदी साब अपने लोगों के साथ संसेर है यार और ऐसी पॉल्सिस ने उस बंदे का ऐसा धमाग है कि अपने इंडिया को कहा से कहा ले जाते हैं यह तो मैं चाह रहा थ था मैं उस टाइम कराची में था नहीं तो मैं चाह रहा था यह इस टापिक के उपर आपके साथ वीडियो की जाए उन्होंने बोला है इंडिया के प्राइम निस्टर ने कि अगर मैं तीसी दफ़ा भी पावर में आता हूं मेरी गोवर्मिंट आती है थर्ट टेनियोर होता है अभी मैं एक अरसा पहले जब मुदी साब की बात कर रहा था तो लोग ना मेरे उपर हसते थे और मुझे बुरा भला कहते थे आज हर बंदा ही मुदी मुदी करने लगे हैं हमारे मनिस्टर एवन शबास गिल साब की बात करें जो कि मनिस्टर रह चुके हैं और आज कल व हैं और बौद बड़ी चीज़ है लेकिन आज सब अपने मुस है कि दूनिया की इंडिंट्री आज है कार के और यह मानना चाहिए लेकिन कर ऐसी में में इंडिया की